हेलो दोस्तों, मैं हूं मुजाहिद। सो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि UTS ऐप में paperless ticket kaise book करें। तो सबसे पहले आपको अपना UTS ऐप लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहां पे आपको book and travel paperless पर क्लिक करना है। अगर आपका लोकेशन ऑन नहीं है तो उसको ऑन कर लेना है, क्योंकि ये करंट लोकेशन फेच करता है। उसके बाद ही आप बुक कर सकते हो paperless ticket. इसके बाद यहाँ पे आपको डिपार्ट फ्रॉम, यानी जिस स्टेशन से आप ट्रैवल करने वाले हो, आपका जिस स्टेशन से आप सफ़र करने वाले हो उस स्टेशन का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको गोइंग टू स्टेशन, यानी आप जिस स्टेशन पे उतरने वाले हो, लास्ट स्टेशन आपका डेस्टिनेशन, उस स्टेशन का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सारा डिटेल देखने मिल जाएगा, जैसे अगर आपको एक टिकट चाहिए या एक से ज़्यादा टिकट चाहिए, आपको जितना भी टिकट चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको रिटर्न टिकट, सिंगल टिकट जो भी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे सेकंड क्लास, फर्स्ट क्लास, इसके बाद यहाँ पे हाफ टिकट, बच्चों का टिकट निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको पेमेंट टाइप में क्लिक करना है, जैसे अगर आपके आर वॉलेट में बैलेंस है तो आप आर वॉलेट से निकाल सकते हो, यानी नहीं तो आपको यूपीआई वगैरह जिससे भी आप निकालना चाहो उससे निकाल सकते हो। तो मैं आर वॉलेट पे ही रहने देता हूँ क्लिक। इसके बाद गेट फेयर पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको वापस से एक डिटेल देखने मिलेगा कि यानी आपका टिकट कहाँ से कहाँ तक का, टोटल फेयर कितना हो रहा है, सब कुछ यहाँ पे देखने मिल जाएगा, सेकंड क्लास, फर्स्ट क्लास। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको बुक टिकट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका टिकट बुक हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बुक टिकट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे हमारा टिकट जो है सक्सेसफुली बुक हो चुका है। यहाँ पे आपके पास भी कुछ इस तरीके से मैसेज आ जाएगा। ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वजह से यहाँ पे पूरा स्क्रीन जो है ब्लैक नज़र आ रहा है, क्योंकि इसमें जो इन्फॉर्मेशन होता है उसके ऊपर जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग वर्क नहीं करता, जो कि ब्लैक नज़र आता है। लेकिन मुझे यहाँ पे मेरा टिकट दिख रहा है। इसी तरीके से आपको भी देना टिकट। तो यहाँ पे आप टिकट इस तरीके से देख भी सकते हो कि आपके बुकिंग हिस्ट्री में जाके यहाँ पे देखिए बुक हिस्ट्री दिख रहा है आपको। इसके ऊपर जाएंगे तो आपका टिकट जो आप बुक कर रहे हो, देखिए यहाँ पे मेरा टिकट बुक हुआ है, M ticket, journey M ticket, यानी पूरा डिटेल यहाँ पे आपको दिख रहा है। सो I hope मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो अगर अभी भी आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो में कॉमेंट करो, मैं आपको इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। Thank you.